आज की इस Video में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Google pay पर किसी भी कॉन्टैक्ट को block kaise kar सकते हो। तो कई बार क्या होता है कि हमारे पास सामने वाले पर्सन जो है वो पेमेंट रिक्वेस्ट भेजता है या फिर कोई और रीज़न हो सकता है जिससे कि आप उस पर्सन को block करना चाहते हो, ठीक है। तो block करने के लिए आपको क्या करना है, आपको सिंपली उनके कॉन्टैक्ट को ओपन कर लेना है और उनके कॉन्टैक्ट को ओपन करने के बाद राइट हैंड साइड पे ऊपर थ्री डॉट्स दिखता है, इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है सेकंड नंबर पे block this person. Block this person पे आप जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है block युगल सिंह, ठीक है। जो भी कॉन्टैक्ट होगा वहाँ वो लिख के आएगा कि block, जिनका नाम होगा बैंकिंग नेम, वो लिख के आ जाएगा। तो block पे आप जैसे ही क्लिक करोगे इनका नंबर जो है वो block हो जाएगा। और दोबारा इनको अनब्लॉक करने के लिए आप जब यहाँ पे अपने, अपने प्रोफाइल पे टैप करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है सेटिंग्स का, और सेटिंग्स में आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का। इसमें ब्लॉक्ड पीपल में जाके आप इनको ईजिली अनब्लॉक कर सकते हो, ठीक है। और भी जितने लोगों को आप block कर रखोगे यहाँ से आप देख सकते हैं और उन्हें अनब्लॉक कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप किसी को block या अनब्लॉक कर सकते हैं, वो भी Google pay पर। उम्मीद करता हूँ ये जो फाइनेंशियल नॉलेज टाइप की Video है आपको पसंद आई होगी। अगर Video पसंद आई Video को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.